शांति की शक्ति से शांति जग में लानी है। शांति की शक्ति से शांति जग में लानी है। शांत मन हो तन हो शीतल, शांत मन हो तन हो शीतल, ऐसी दुनिया बनानी है। शांति की शक्ति से शांति जग में लानी है। शांति की शक्ति से।
आज 18 8 2021 बाप दादा के महावाक्य हैं, मीठे बच्चे पर चिंतन छोड़ अपना कल्याण करो।
मीठे बाबा।
तुम सोने जैसा बनकर औरों को रास्ता बताओ। क्या करना है मीठे बच्चे? पर चिंतन छोड़, पर दूसरों के बारे में सोचना छोड़ दो। क्या करो?
चिंता
अपना कल्याण करो। तो दूसरों को छोड़ देना चाहिए, दूसरे के बारे में सोचे ना, सिर्फ अपने बारे में सोचे।
उनको रास्ता
कितना ब्यूटीफुल बाबा ने कहा। आगे, तुम सोने जैसा बनकर औरों को रास्ता बताओ। यानी पहले अपनी धारणाएं मजबूत कर लो, फिर सेवा करो। धारणाओं से सेवा करनी है, ऐसे सेवा नहीं करनी। प्रश्न है, अशरीरी बनने का अभ्यास जो सदा करते रहते उनकी मुख्य निशानी सुनाओ। अशरीरी बनने का अभ्यास क्या है? जो हम ड्रिल करते हैं, सुदर्शन चक्र फिराते हैं, बार बार परम धाम जाते हैं, सतयुग जाते हैं, यह है अशरीरी बनने की ड्रिल, योग अभ्यास जिसे हम कहते हैं। जो सदा करते हैं उनकी निशानी बताओ अपनी अपनी निशानियां।
उत्तर है, वे हठ से अपनी कर्म इंद्रियों को वश नहीं करते, लेकिन उनकी कर्म इंद्रियां ऑटोमेटिकली स्वतः शीतल हो जाती है। कैसे? ज्ञान से। वो दवाइयाँ खा के, जितने भी सन्यासी हैं दवाइयाँ खा के अपने आप को कंट्रोलिंग पावर करते हैं, और यहाँ पर अपने आप हो जाती है। कैसे? ज्ञान मिला, हम आत्मा भाई भाई हैं। यह स्मृति स्वतः रहती है, आत्मा आत्मा भाई भाई। इससे क्या फायदा हुआ? देह अभिमान छूटता जाता है। देह अभिमान क्या है? नाम रूप का नशा खत्म होता जाता है और दूसरों की याद ही नहीं आती है। स्वदर्शन फिराते रहते हैं, स्वयं को देखते रहते हैं। जितना बिजी अपने को कर देते हैं, दूसरों के बारे में विचार चलाने का टाइम नहीं रहता, क्योंकि व्यर्थ है ये सारा। देह को देखना, देह की स्मृति देखना, देह के संबंधों को देखना, पदार्थों को देखना, ये देहभान तो है। तो देहभान क्यों है? देहभान है यानी व्यर्थ है, वेस्ट है ये बातें। तो व्यर्थ क्यों है? व्यर्थ के, व्यर्थ का कारण क्या है? समर्थ की कमी। समर्थ क्या है? आत्मिक स्मृति में रहना। तो ये आत्मिक स्मृति बढ़ाओ, है ना। अशरीरी बनने का अभ्यास करते रहो, शरीर का भान खुद ही खत्म हो जाएगा। तो चेक करो कितना भान खत्म हुआ है, दुनिया की कितनी बातें जो अंदर थी। कोई पूछता है क्या हुआ था, हल्का सा हाँ कुछ कुछ हुआ था, डिटेल नहीं पता। चेक करो, मीन्स आपका योग ठीक चल रहा है, अशरीरीपन की ड्रिल ठीक चल रही है। गीत चला, तू प्यार का सागर है, तेरी एक बूंद के प्यासे हम। ओम शांति।
ओम शांति।
बाबा ने कहा ये कोई सिर्फ प्यार का सागर नहीं, ज्ञान का सागर है। इसका मतलब ज्ञान और अज्ञान। ज्ञान को कहा जाता है दिन, सतयुग त्रेता, ज्ञान की जो प्रारब्ध है, और अज्ञान को कहा जाता है रात, द्वापर कलयुग। ज्ञान अक्षर ही अच्छा है, अज्ञान अक्षर बुरा है।
आधा कल्प है ज्ञान की प्रारब्ध, आधा कल्प है अज्ञान की प्रारब्ध। प्रारब्ध तो दोनों ही है ना, रिवार्ड दोनों का मिलेगा। अज्ञान की प्रारब्ध है दुख अशांति, ज्ञान की प्रारब्ध है सुख शांति। ये तो बहुत सहज समझने की बातें हैं कि दिन है ज्ञान का। जब बाबा से ज्ञान मिला दिन हो गया, सतयुग आ गया। रात है अज्ञान। और दुनिया में ये भी किसी को पता नहीं है कि ज्ञान कहा किसको जाता है और अज्ञान किसको कहा जाता है। तो इसलिए ये है बेहद की बातें। तो तुम सबको समझाते हो ज्ञान क्या है, भक्ति क्या है। ज्ञान तो हर चीज़ का होता है, डॉक्टरी का ज्ञान, कारपेंटरी का ज्ञान, है ना, खाना बनाने का ज्ञान, ज्ञान तो हर चीज़ का है। और यहाँ किसके ज्ञान की बात कर रहे हैं? जो भक्ति के अपोजिट है। ज्ञान से तुम पूज्य बन रहे हो। जब पूज्य बन जाते हो तो पूजा की सामग्री को जान जाते हो। जो भी मंदिर आदि हैं तुम जानते हो, ये जो मंदिर आदि हैं ये सब क्या है? ये सब यादगार हैं। यानी उनकी जीवन कहानी क्या है वो तुम ही जानते हो। और जो पूजा करने जाते हैं वो खुद ही नहीं जानते। तो पूजा को कहा जाता है भक्ति। भगवान को भक्तों से मिलना है, किस लिए? भक्ति का फल देने के लिए। सो भगवान ही आकर पुजारी से पूज्य बनाते हैं। पूज्य सतयुग में, पुजारी कलयुग में होते हैं। तो तुम बच्चे जानते हो आज क्या है और कल क्या होना है। बाकी विनाश तो जरूर होने का है और कोई भी समय हो सकता है। तैयारियां विनाश की हो ही रही हैं, गाया हुआ भी है। कैसे होंगे विनाश? अनेक कुदरती आपदाएं होती हैं। ये तो लिख देना चाहिए, गृह युद्ध और कुदरती आपदाएं। उनको कोई ईश्वरी आपदाएं नहीं कहेंगे।
भूचाल आ रहा है जी, ये भगवान का ही काम है, भगवान नहीं कराता। ये तो प्रकृति को आपने दुख दिया है, वो आपका रिवेंज ले रही है, वो आपको दुख दे रही है, क्योंकि आपने दिया है, विकारों से वाइब्रेशन पहुंचाई है प्रकृति के पास, अब वो आपका बदला ले रही है। इसलिए उनको कोई ईश्वरी आपदाएं नहीं कहेंगे, गॉडली क्लाइमेटिज नहीं होती, ठीक है ना। ये तो ड्रामा की नोंद है जिसमें नेचुरल क्लाइमेटीज सब आने वाली हैं। तैयार है ना, भूचाल भी आएंगे, बाढ़ भी आएगी, सब कुछ होगा, आग भी लगेगी।
छिपकली साफ
विनाश में भी ये आपदाएं मदद करेंगे ना। मूसलाधार बरसात पड़ेगी, भूखों मरेंगे, अर्थक्वेक, भूचाल आदि सब आने की है, क्योंकि इन द्वारा ही विनाश होने का है। तो बच्चे जानते हैं ये तो जरूर होने का है, नहीं तो सत्युग में इतने थोड़े मनुष्य कैसे होंगे, जरूर इकट्ठा विनाश होगा। तो बच्चे अच्छी रीति जानते हैं ये सब कपड़े धोए जाएंगे, ये सब कपड़े धोए जाएंगे। गुरबाणी में लाइन आती है ना, मूत पलिती कपड़ धोए। कौन से कपड़े? ये बेहद की बड़ी मशीनरी है, है ना। इन कपड़ों की बात नहीं, ये है शरीर रूपी कपड़ा। आत्मा का कपड़ा क्या है? शरीर। तो शरीर रूपी कपड़े की बात है। और आत्माओं को कैसे धोना है? वो तो योग बल से धोना है। तो इस समय पांच तत्व तमो प्रधान है, तो शरीर भी ऐसे ही बनते हैं। पतित पावन बाप आकर पावन बनाते हैं, और सब जो पावन नहीं बनते सब खल्लास हो जाते हैं। सिर्फ प्योर बन जाओ, प्रकृति के पांचों तत्व कुछ नहीं करेंगे आपको। तुम जानते हो पावन कैसे बनते हैं, रास्ता बहुत सहज बताते हैं। मनुष्य तो, दुनिया वाले तो कुछ भी नहीं समझते। जहां जहां भक्ति यज्ञ तप आदि होते हैं वहां जाकर समझाना चाहिए कि जिनकी तुम भक्ति करते हो उनकी बायोग्राफी समझने से ही तुम देवता बन सकते हो।
उन्होंने जीवन मुक्ति कैसे पाई सो तो समझो। कोई बंधन नहीं है देवताओं को, उनके चेहरे कितने आकर्षित है, कितने हर्षित मुख है, कैसे बने ऐसे, ये समझ तो लो। तो, तो समझने से क्या होगा, तुम भी जीवन मुक्ति पा सकते हो। तो मंदिरों में बैठ जीवन कहानी समझाने से अच्छी रीति समझेंगे। तुम भी बाप से अभी जीवन कहानी सुनते ही हो। तुम बच्चों को कितनी समझ मिलती है। अब परम पिता परमात्मा की जीवन कहानी दुनिया में कोई भी नहीं जानते। क्या कहते हैं, परमात्मा तो सर्वव्यापी है। अब सर्वव्यापी कहने से जीवन कहानी थोड़ा ही हो जाती है। और तुम बच्चे अभी परम पिता परमात्मा की जीवन कहानी को जानते हो, पूरे जीवन की कहानी यानी आदि मध्य अंत को जानते हो। आदि कब है? आदि सतयुग को कहेंगे नहीं, बाबा कहते संगम को कहेंगे आदि। शुरुआत कब से हुई? संगम से। तो इस समय को कहेंगे आदि शुरुआत। जबकि बाप आकर पतितों को पावन बनाते हैं। फिर मध्य में यानी द्वापर से भक्ति का पाठ चलता है। बाप कहते हैं इस समय, इस समय मैं आकर स्थापना करता और कराता हूं, क्योंकि मैं करण करावनहार हूं। अब प्रेरणा को करना नहीं कहेंगे। बाबा ऊपर से संकल्प चलाए और यहां हो जाए, इसको करना नहीं कहेंगे। बाबा आकर इनकी, ब्रह्मा बाबा की कर्म इंद्रियों द्वारा करते हैं। अब इसमें प्रेरणा की तो बात ही नहीं। करण करावन हार तो जरूर सम्मुख होके ही कराएंगे। करण करावन हार हर शास्त्रों में वर्ड आता है ये वाला। तो प्रेरणा से कुछ भी नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता?
कहते संकल्पों से सृष्टि रची। बाबा कहते हैं आत्मा बिगर शरीर कुछ भी नहीं कर सकती है। बहुत कहते हैं ईश्वर ही प्रेरणा से सब कुछ करता है। बाबा आप प्रेरणा करो, माताएं बोलती है ना, बाबा आप कुछ करो ना, प्रेरणा करो, हमारे पति की बुद्धि ठीक हो जाए। बाप कहते हैं इसमें प्रेरणा की तो बात ही नहीं। फिर शिव जयंती क्यों मनाई जाती? शिव का जन्म क्यों मनाते हो? प्रेरणा से काम हो तो फिर आए ही क्यों? एक तो ईश्वर क्या चीज है यही नहीं जानते, सिर्फ कह देते ईश्वर की प्रेरणा से सब कुछ होता है, वही कराने वाला है जी, उसके इशारे के बगैर तो पत्ता भी नहीं हिल सकता। ये डायलॉग लोगों ने नोट किया हुआ है, यही बोलते रहते हैं। बाबा कहते अब निराकार प्रेरणा से कैसे करेंगे? वो तो है करण करावन हार, यानी आ करके रास्ता बताते हैं, कर्म इंद्रियों से मुरली चलाते हैं, शिक्षाएं देते हैं। जब तक कर्म इंद्रियों का आधार ना लें तब तक मुरली कैसे चलाएं, मुरली ज्ञान कैसे सुनाएंगे? मुख का आधार तो चाहिए। तो ज्ञान का सागर है तो सुनाने के लिए मुख चाहिए ना। तो अब तुम बच्चों को सारी दुनिया के आदि मध्य अंत का पता पड़ा है, यानी पूरी नॉलेज मिली है। क्या समझ गए हम? समझते हैं ज्ञान बिगर गति नहीं। अब ज्ञान कौन दे? अज्ञान मार्ग और ज्ञान मार्ग में फर्क तो है ना। विज्ञान भी कहते हैं, ज्ञान विज्ञान, दिल्ली में ज्ञान विज्ञान भवन है ना, भवन का विज्ञान भी कहते हैं। तो अज्ञान है अंधियारा, बाकी ज्ञान और विज्ञान को हम मुक्ति, जीवन मुक्ति भी कह सकते हैं। तो तुमको अब पावन बनने का ज्ञान मिलता है। कौन सा ज्ञान है ये? पावन बनने का ज्ञान। कैसे बनते हैं?
तुम स्वदर्शन चक्रधारी बनते हो। कोई सुनेंगे तो वंडर खाएंगे, कहेंगे आत्मा ज्ञान लेती है तो आत्मा जरूर संस्कार ले जाएगी ना। मनुष्य से देवता बनते हो तो ज्ञान रहना चाहिए, परंतु बाप समझाते हैं ये पुरुषार्थ है प्रारब्ध के लिए। जो इस समय तुम चेक करोगे ज्ञान से और योग से चेंज करोगे, यही आपकी किस्मत बना रहा है, यही आपका रिवार्ड मिलने वाला है, इसी से रिवार्ड मिलेगा आपको। और रिवार्ड मिल गई, प्रारब्ध मिल गई, फिर ज्ञान की क्या दरकार है। सतयुग है ही तुम बच्चों के लिए प्रारब्ध। अब ये बातें सुनने से ही दुनिया वाले वंडर खाएंगे। ये ज्ञान परंपरा नहीं चलता। क्यों? क्योंकि बाप कहते हैं ये ज्ञान ही इस समय दिया मैंने, ये फिर प्रलोप हो जाता है। अब दिन हो गया, सतयुग देवता आ गया, फिर अज्ञान तो है ही नहीं जो ज्ञान की दरकार रहे। लाइट आ गई, आ गई है ना, फिर तो अंधेरा चला गया ना। तो बाबा ने कहा ये भी समझने समझाने की बातें हैं, फट से कोई ये बातें समझ नहीं सकते। शिव बाबा भारत में ही आते हैं और बच्चों के लिए सौगात ले आते हैं। क्या सौगात आते हैं? हथेली पर बहिश्त, यानी भक्ति का फल देने। भक्ति के बाद है सदगति। भक्ति के बाद है ज्ञान, ज्ञान से होती है सदगति। ये विनाश भी होगा जरूर। बाबा पहले पक्का करा रहे हैं, तैयार रहना पड़ेगा विनाश का सीन देखने के लिए। जो डर गया, लास्ट में पेपर आएगा, जो डर गया सो मर गया। इतना पावरफुल बनाना है। कैसे बनेगा पावरफुल? ज्ञान योग से। ये विनाश भी होगा जरूर। आसार दिख ही रहे हैं, खड़े ही हैं, तुम सुनते रहेंगे। चिंगारी लगती है तो एक दो घंटे में सारा मकान जलकर भस्म हो जाता है।
नहीं, एक ने भी एक बॉम्ब चलाया, दूसरे वेट नहीं करेंगे, फिर एक सटा ठा ठा करके सारे बॉम्ब चल पड़ेंगे, सारा कुछ तहस नहस, देर नहीं लगेगी होने में। तुम तुम वेट करते रहो, चलो जब विनाश होना शुरू हो रहा तब पुरुषार्थ कर लेंगे। नहीं, <clears throat> ये कोई नई बात नहीं है, विनाश तो होना ज़रूर है। तभी तो सतयुग में होते ही हैं थोड़े मनुष्य, वो भी श्रेष्ठाचारी, सब श्रेष्ठ आचरण वाले। तो श्रेष्ठाचारी बनने में कितनी मेहनत लगती है, अपना पूरा करेक्टर आचरण सुधारने में टाइम तो लगता है ना, क्योंकि माया है ना, क्या करती है माया, नाक से एकदम पकड़ लेती है ऐसे गिरने वालों को। मतलब विकार में कुछ चला गया अगर <clears throat> उनको तो बाबा का बहुत चोट लगती है, टाइम लग जाता है। बड़े ते बड़े चोट है काम विकार लस्ट की, इसीलिए कहा जाता है काम महाशत्रु है। यही काम विकारी पतित बनाते हैं। झगड़ा होता ही है विकारों पर, और विकार के लिए <clears throat> विकार के लिए नहीं छोड़ेंगे तो ज़रूर कहेंगे। अब माताओं को जब विकार के लिए आदमी नहीं छोड़ेंगे तो क्या कहेंगी माताएं, इससे तो बर्तन साफ करें वही अच्छा है, झाड़ू पोंछा लगाएंगी परंतु पवित्र रहेंगी। बाबा ने कहा इसमें चाहिए बहुत हिम्मत। ये कहने में <clears throat> लोग डर जाते हैं, हाय घर से निकाल दिया तो क्या करेंगे, कैसे करेंगे। बाबा ने इसमें चाहिए बहुत हिम्मत। जब कोई बाप की शरण में आते हैं तो फिर माया भी लड़ना शुरू करती है। ज्ञान में आने के बाद ही प्रॉब्लम पड़ती है। और फिर रिवार्ड देखो क्या है, थोड़ी सी मेहनत है, एक बारी निश्चय होने में है। यहाँ पर फीड हो गया, एक बारी पवित्र रहना है, फिर कोई दुनिया नहीं हिला सकती। यहाँ पर फीड नहीं है तो कोई दुनिया नहीं बचा सकती। तो बाबा ने कहा जब कोई बाप की शरण में आते हैं, बाबा का बनते हैं, तो फिर माया भी लड़ना शुरू करती है। तो पांच विकारों की बीमारी, जब हम विकारों को बीमारी समझते हैं ना, तब इसका ट्रीटमेंट लेना शुरू करते हैं। जब इसको बीमारी समझते नहीं है, ट्रीटमेंट भी नहीं लेते। ट्रीटमेंट क्या है? ज्ञान योग।
तो पांच विकारों की बीमारी और ही अधिक उथल खाती है। ज्ञान में आने के बाद और ज़्यादा विकार की बातें आती हैं। पहले तो पक्का निश्चय बुद्धि होना चाहिए। किस बात के लिए? कि जीते जी मरे हुए हैं, यानी पुरानी दुनिया से, कलयुगी दुनिया से हम मर गए हैं, हम संगम पर हैं, हमें भगवान ने एडॉप्ट किया है। भ्रष्ट आचरण खत्म, अब श्रेष्ठ आचरण वाले बन गए हैं। ये, ये क्या होना चाहिए? पक्का निश्चय बुद्धि, बुद्धि में पूरा इस बात का निश्चय होना चाहिए, क्योंकि यहाँ से लंगर उठा लिया है, दुनियावी बातों से लंगर उठा लिया है। कलयुगी यानी कलयुगी विकारी किनारा तुमने छोड़ दिया है। ये किससे पूछना है? अपने आप से पूछना है। ये कलयुगी विकारी किनारा हमने छोड़ दिया है और अब हम यात्रा पर जा रहे हैं, यानी हम अशरीरी हो अपने घर जाते हैं। तो आत्मा को ये ज्ञान है कि हम एक शरीर छोड़ दूसरे में जाएंगे, तो हम गृहस्थ व्यवहार में रहते। कैसे रहना है? कमल फूल समान पवित्र बन यात्रा पर रहते हैं। माना बुद्धि में याद रहे कि ये तो कब्रिस्तान है, विकारों में जाने से कब्रों में जा रहे हैं हम, फिर हम <clears throat> सुखधाम में जाएंगे, फिर सुखी सुख है। एक बारी काम विकार जीत पा ली, फिर सुखी सुख है। एक बारी की प्रॉब्लम है थोड़ी सी, एक बारी का झटका लगना है बस। हमको बाबा वर्षा देने की युक्ति बता रहे हैं। क्या युक्ति है? पावन बनने के लिए हम योग में रहते हैं। मेडिटेशन किसके लिए है? पावन बनने के लिए। और याद से ही विक्रम विनाश होंगे, तभी तो आत्मा शरीर छोड़ेगी। यात्रा कितनी वंडरफुल है। डेली यहाँ से जाते परमधाम जाते हैं, जाते जाते ना फिर आत्मा को शरीर छोड़ने में मुश्किल लगती है। अगर डेली नहीं की होगी, योग नहीं किया होगा, उस समय डरेंगे, हाय ये क्या होगा, हाय कुछ हो ना जाए, हाय कुछ हो ना जाए।
करना क्या है? सिर्फ बाप को याद करो और अपनी राजधानी को याद करो। इतनी सहज बात भी याद नहीं पड़ती कि अलफ को याद करो, बस इतना ही काम है। परंतु माया वो भी याद करने नहीं देती, फिर मेहनत लगती है। अब आत्मा को ज्ञान मिला है कि हमारा बाबा आया हुआ है। आत्मा पढ़ती है ना, आत्मा शरीर द्वारा जन्म लेती है, तो आत्मा आत्मा भाई भाई है। देह अभिमान में आने से फिर अनेक संबंध हो जाते हैं। देह में आए, संबंध बनाया, फिर अनेक धीरे धीरे एक से अनेक संबंध बन जाते हैं। यहाँ तुम ज्ञान मार्ग में तुम भाई बहन हो गए। तुम आपस में कौन है? हम सारे आपस में भाई भाई भी हो और भाई बहन भी हो, क्योंकि प्रवृत्ति मार्ग है ना। भगवान ने यहीं से ही परिवारों में रहना का मार्ग सिखाया ना। वर्षा दोनों को चाहिए, भाइयों को भी बहनों को भी। आत्मा ही पुरुषार्थ करती है, तो अपने को आत्मा समझना यही मेहनत है। इस ज्ञान मार्ग में मेहनत क्या है? अपने को आत्मा समझना। देह अभिमान ना रहे। अब शरीर ही नहीं, अब विचार करो, ये शरीर ही नहीं है तो विकार किससे करेंगे? हम आत्मा है, हमें बाप के पास जाना है, अब घर जाना है। शरीर का भान ही ना रहे, बॉडी की कॉन्शियस ही ना रहे। अब जितना योगी बनते जाएंगे, जितना योगी बनते जाएंगे, कर्म इंद्रियां शांत होती जाएंगी। तो देह अभिमान में आने से, देह देखा, देह के रिश्ते याद आ गए, उससे कर्म इंद्रियां चंचल होती हैं। तो आत्मा जानती है हमको चेंज कैसे होते हैं हम, कि हमको प्राप्ति हो रही है। जितना योग अच्छा लगेगा उतनी प्राप्तियां बढ़ती जाएंगी।
आत्मा जानती है हमको प्राप्ति हो रही है। शरीर से अलग होते जाएंगे तो कर्म इंद्रियां शांत होती जाएंगी। और सन्यासी लोग दवाई खाकर कर्म इंद्रियों को शांत करते हैं। इसलिए बाबा कहते हैं वो तो हठ योग हो गया, तुमको तो योग से काम लेना है। क्या योग बल से तुम वश नहीं कर सकते हो? जितना आत्म अभिमानी होते जाएंगे तो कर्म इंद्रियां शांत हो जाएंगी। पर बड़ी मेहनत करनी पड़ती है, बड़ी मेहनत का योग में बड़ी मेहनत करनी पड़ती है और प्राप्ति तो बहुत ऊंच है ना। तो बाप कहते हैं योग बल से तुम प्राप्ति क्या है? योग बल से तुम विश्व के मालिक बनते हो, तो कर्म इंद्रियों पर जीत पहनते हो। इसीलिए भारत का योग नामी ग्रामी है, वेल नोन है। भारत का प्राचीन योग सीखने आज भी विदेश से यहाँ पर आते हैं, पर वो सन्यासी कहते हैं हाँ ये राजयोग सिखाएंगे। यानी राजयोग क्या है? तुम मनुष्य से देवता, पतित से पावन बनते हो। तो प्रजा भी स्वर्गवासी तो है ना, खाली राजा तो नहीं सत्य में होंगे, प्रजा भी तो होगी ना। तो योग बल से तुम बनते हो स्वर्गवासी, बाहुबल से नहीं बन सकते हो। मेहनत कोई बहुत नहीं है। पहले बाबा ने कहा मेहनत है, तो बाबा ने कहा मेहनत कोई बहुत नहीं है। कुमारियों के लिए तो, कुमारियों के लिए तो जैसे मेहनत ही नहीं है, फ्री है कुमारियां तो। और विकार में गई, एक बार भी विकार में गई तो बड़ी पंचायत हो जाती है। इसलिए कुमारी रहना अच्छा है, नहीं तो फिर अधर कुमारी नाम पड़ जाता है। एक बार विकार में गई तो नाम पड़ गया अधर कुमारी, हाफ होगी वो कुमारी।
युगल भी क्यों बने, हस्बैंड भी किसी क्यों बने, वाइफ भी क्यों बने? इसमें भी नाम रूप का नशा चढ़ता है, है ना। इतने अच्छों से मेरे को शादी हो रही है, इतने बड़े आदमी हैं, है ना, इतना अच्छा परिवार मिल रहा है, है ना, नाम कितना है उनका, कितना कुछ उनके पास, प्रॉपर्टी कितनी है उनके पास, ये भी नशा चढ़ता है ना। बाबा ने कहा ये भी मूर्खता है, लालच है ना पैसों का सिर्फ, ये भी मूर्खता है। युगल बनने के बाद अगर शादी कर ली तो पवित्र रहने के लिए बड़ी अच्छी हिम्मत चाहिए। कोई कहते हैं ना गंधर्वी विवाह कर लेंगे जी हम, उसके बाद पवित्र रहेंगे जी। बाबा ने कहा क्या जरूरत है युगल बनाने की, क्या मदद करेगा वो? आज शादी करते कल डेथ हो जाती है आदमी की, फिर दूसरी शादी करो, वो मर गया, तीसरी शादी करो, ये काम करते रहो फिर तो। तो बाबा ने कहा <clears throat> युगल बनने के बाद पवित्र रहने के लिए बड़ी अच्छी हिम्मत चाहिए, यानी ज्ञान की पूरी प्रकाष्ठा चाहिए, पूरी क्लैरिटी चाहिए ज्ञान की। एनलाइटेंड सोल हो जाएगी ना ज्ञान से, तब है बल इतना। बहुत हैं जो हिम्मत करते हैं, परंतु आग की आंच आई जाती है, विकारों की आग की आंच आई जाती है तो खेल खलास। इसलिए बाबा कहते हैं कुमारी फिर भी अच्छी है, अदर कुमारी बनने का ख्याल भी क्यों रह करना चाहिए। तो देख लेते हैं शायद पति अच्छा मिल जाए। ये ख्याल भी क्यों करना चाहिए? कुमारियों का नाम वाला है, नहीं क्या नाम वाला है? कुमारी वो जो 21 कुल का उद्धार करे, कुमारी वो जो स्वर्ग के द्वार खोले। कितने नाम वाला है, क्यों? क्योंकि बाल ब्रह्मचारी है। तो बाल ब्रह्मचारी रहना अच्छा है, क्योंकि ताकत रहती है, ब्रह्मचर्यता का बल है, दूसरे कोई की याद ही नहीं आएगी। बाकी हिम्मत है तो करके दिखाओ, परंतु मेहनत है।
दो ही पढ़ते हैं ना, क्या ये दो हो, दो हो, हाँ बाबा ने कहा दो हो जाते हैं ना, शादी कर ली एक से दो हो गए, दो हो पढ़ते हैं ना, कुमारी है तो अकेली है, दो से द्वैत आ जाता है, दो से द्वैत है, अद्वैत होता है एक है, द्वैत होता है दो या दो से ज्यादा, बढ़ गया ना, द्वैत हो गया ना। प्रॉब्लम कब आती है? द्वैत में आते हैं। एक राय है, हाँ जी ऐसा कर लो, सबने कर दिया, कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैंने कुछ कहा उसने कुछ किया, द्वैत हो गया। वो अपनी मनमानी करेगा, आप अपनी मनमानी करेगा, झगड़े शुरू। ऐसे हो नहीं सकता, एक ने कहा दूसरे ने माना, वो सतयुग में होता है, घोर कलयुग में मानता है कोई? दो से द्वैत आ जाता है। जहां तक हो सके कुमारी होकर रहना अच्छा है। कुमारी सेवा पर निकल सकती है, बंधन में पड़ने से फिर बंधन वृद्धि को पाते हैं। एक से दो हुए, अब दो से तीन चार पांच होते रहेंगे, बढ़ते रहेंगे, क्योंकि बच्चे हो जाएंगे, फिर सास है, ससुर है, देवर है, पता जेरानी है, क्या क्या होता है, है ना, बढ़ते जाएंगे। पहले सिर्फ माँ बाप थे, वो बच्चों के लिए लड़कियों के लिए वैसे ही केयरफुल होते हैं। अब सास ससुर रिश्ते बढ़ते गए। किसने पंगा लिया? एक से दो होने से, दो से द्वैत बढ़ता जाएगा। बाबा ने कहा बंधन में पड़ने से फिर बंधन वृद्धि को पाते हैं। तो बाबा ने कहा ऐसा जाल बिछाना ही क्यों चाहिए जो बुद्धि फंस पड़े। ऐसे जाल में फंसना ठीक नहीं है। कुमारियों के लिए तो बहुत अच्छा है। कुमारियों ने नाम भी निकाला है। क्या नाम निकाला है? कन्हैया। कान्हा की कन्हैया नाम गाया जाता है ना, नहीं, कान्हा की कन्हैया नाम गाया जाता है ना। कुमारी हो रहना बड़ा अच्छा है, इन्हों के लिए बहुत सहज है। तो बाबा ने कहा स्टूडेंट लाइफ पवित्र लाइफ भी है। जब तक कुमारी पवित्र है तब तक उसका पढ़ाई में पूरा ध्यान है। जब पढ़ाई में ध्यान खत्म हो रहा है, समझ लो सावधानी हटी दुर्घटना घटी, कोई ना कोई बाहर का चक्कर है।
है ना। जब लड़कियां बाल संवारने शुरू कर देती हैं, है ना, ये ये कपड़े डिजाइनिंग पहनने शुरू हो, समझ लो कोई चक्कर पड़ने वाला है। जब यौवन दी रुत आए <laughs> मुंडा चोरी छिपे नैन छिपाए, है ना जो गाना है ना, नैन मिलावे, बस ऐसे समझ लो कि जब शीशे के सामने बैठ के देखे ना, हाँ भी शीशा देखेगी बार बार, समझ लो गड़बड़ है।
नैन मिलावे, मामला गड़बड़ है।
इसलिए बाबा कहते हैं स्टूडेंट लाइफ पवित्र लाइफ भी है और बुद्धि भी फ्रेश रहती है। और कुमारों को, कुमारों को भीष्म पितामह जैसा बनना है। ठीक है भीष्म पितामह। <laughs> कुमारों को भीष्म पितामह जैसा बनना है। कल्प पहले भी रहे हैं, तभी तो दिलवाड़ा मंदिर में यादगार बना हुआ है। अब बाप बच्चों को फरमान करते हैं, इतना कुछ सब कुछ पाने के लिए क्या करना पड़ेगा? बाबा का ऑर्डर क्या है? मुझे याद करो और सब बातों को छोड़ तुम अपना कल्याण करो। और बाप को याद करने में ही कल्याण है। भूल चूक होती है, बच्चे गिर पड़ते हैं। तुम पर चिंतन को छोड़ अपना कल्याण करो। दूसरों के बारे में कुछ सोचते हो, दूसरे के बारे में कुछ सोचते हो, तुम अपना कल्याण करो, दूसरे चिंतन में जाओ ही नहीं। सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या है? क्या कहेंगे लोग। सबसे बड़ा रोग क्या कहेंगे लोग। अरे उनके लोगों के चक्कर में क्यों पड़ते हो तुम? तुम सोने जैसा बन जाओ, बिल्कुल प्योर गोल्ड की तरह बन जाओ। औरों को भी रास्ता बताओ। सतो प्रधान बनने का एक ही उपाय है, और पावन बनने के बिगर, सतो प्रधान बनने के बिगर मुक्ति धाम में जा ही नहीं सकते। उपाय एक ही है, फिर अंतमति सो गति हो जाएगी। अभी से बाबा याद रहेगा, बस अंत में बाबा याद आएगा और गति हो जाएगी। बाकी झरमुई जगमुई छोड़ दो, इधर उधर की बातें करना छोड़ दो, नहीं तो अपना ही नुकसान करेंगे। बाप कोई श्राप नहीं देते हैं, बाबा कोई श्राप नहीं देते हैं। श्री मत पर नहीं चलते तो आप ही अपने को श्रापित करते हैं। मुरली के हिसाब से नहीं चलोगे तो अपने को आप ही श्रापित करते हैं। तो आज तो कोई इधर उधर के विचार आए, रिश्ते आए, एक्सेप्ट नहीं करना, नहीं तो पछताना ही पड़ेगा। और ज्ञान में आने के बाद बड़ी ऑफर्स आएंगी, ठीक है ना, बड़ी अच्छी अच्छी ऑफर्स आएंगी, क्योंकि यार कमाल है, ये तो बाबा करवा रहा है। ये बाबा नहीं करवा रहा, ये माया करवा रही है। यहाँ पर गलती हो जाती है। <clears throat> अच्छा, मीठे मीठे सिक्की लदे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप को नमस्ते। धारणा के लिए मुख्य सार है, निश्चय बुद्धि बन, निश्चय बुद्धि बन जीते जी इस पुरानी दुनिया से अपना लंगर उठा लेना है। अपना लंगर उठा लेना है। कौन सा लंगर? कौन सा लंगर? जहाज को जब बंदरगाह में रोकते हैं तो लंगर डाला जाता है, कील सी होती है नीचे, वो जमीन में धंस जाती है, तो जहाज आके इधर उधर हिले ना। जब जहाज़ को चलाना होता है वो कील सी होती है ना, उसे लंगर कहते हैं, वो उठाना पड़ता है, जहाज़ में डाल देते हैं, फिर जहाज़ निकल पड़ता है। इसलिए कलयुगी दुनिया से लंकील हमने उठा लिया, लंगर उठा लिया है, अब हम चले वतन की ओर। ये स्मृति में रखना है। करना क्या है फिर? लंगर उठ गया, अब बाप के हर फरमान को पालन कर अपना कल्याण करना है। दूसरा, दूसरों का चिंतन छोड़ अपनी बुद्धि को स्वच्छ सोने जैसा बनाना है। झरमुई झगमुई में सफाई पेश करो, नहीं जी ऐसा है जी, ये है वो है, ये फालतू की बातें बाबा ने कहा, नो एक्सपेंशन। झरमुई झगमुई में अपना समय नष्ट नहीं करना है। तो क्या करें? योग बल से अपनी कर्म इंद्रियों को शांत शीतल बनाना है।
कैसे रह सकते हैं, कैसे रहें परिवारों में? कितना सुंदर बाबा ने तरीका बताया। वरदान, मेहमानपन की वृत्ति द्वारा प्रवृत्ति को श्रेष्ठ, स्टेज को ऊंचा बनाने वाले सदा उपराम भव। कह रहे ना आज हमने, सदा उपराम, ऊपर आराम में ऊपर आराम से बैठे रहो। इस देह की दुनिया से जैसे कि हम है ही नहीं, ऊपर आराम से रहो। ठीक है, कैसे रहना ऊपर? ये नहीं कि ऊपर चले गए। प्रवृत्ति को श्रेष्ठ और स्टेज को ऊंचा, यानी प्रवृत्ति और स्टेज को ऊंचा बनाने वाले, या, या ये को श्रेष्ठ बनाने वाले, बात एक ही है। कैसे बनाएंगे? मेहमानपन की वृत्ति द्वारा। इस दुनिया में मेहमान है ना, वापस जाना सबने, तो ऐसे ही परिवार में रहते हो वहां भी मेहमान बन के रहो। मैं गृहस्थी नहीं हूं, मैं इस घर में मेहमान बन के आया हूं। मेहमान बन के जाओ। मेहमान क्या करता है? कोई उसको बोलेंगे ये चाहिए जी, ला दोगे? हाँ जी हाँ जी ले लो। ये चाहिए जी, ये लो जी। जो मांगे कुछ बोले एकदम हेल्प करोगे उसकी, मना तो नहीं करोगे। पता है कि मैं तो मेहमान हूँ भैया, ला के दूंगा तभी बैठा हूँ यहाँ पर, मना कर दूंगा तो कल कह के जाओ वापस। इसलिए जो मांगे दे दो अपने घर में, बस चलेगी अपना। तुम और पक्का मेहमान की वृत्ति हो, पूरी तरह अंदर बैठा हो, मैं मेहमान हूं। तब प्रवृत्ति में क्या होगा, परिवार में क्या होगा, श्रेष्ठ भी बन जाओगे और स्टेज भी ऊंची मिल जाएगी। कितनी रिस्पेक्ट करेंगे सारे, रिगार्ड देंगे आपको, मिल गई स्टेज ऊंची। तब क्या टाइटल क्या मिलेगा हमारे को? सदा उपराम। ये तो जी कुछ फालतू नहीं बोलते, कोई उपराम रहते हैं, मस्त रहते हैं, अलग ही रहते हैं अपना मस्ती से। ठीक है, बाबा ने कहा जो स्वयं को मेहमान समझकर चलते हैं वे अपने देह रूपी मकान से भी निर्मोही हो जाते हैं। आत्मा दुनिया में मेहमान है, अपने घर में भी मेहमान के रहो, इस शरीर में भी मेहमान बन के रहो। यहाँ की भी मेहमान हूं मैं, पता नहीं कब शरीर छोड़ दूंगी। तो मेहमान का अपना कुछ नहीं होता। कार्य में सब वस्तु लगाएंगे, पता ना मेरा घर तो है नहीं है, मेरा मकान तो है नहीं, मेरे तो है नहीं कुछ, जो उसके पास है वो हाँ जी हाँ सेवा में लगा देंगे, लेकिन अपनेपन का भाव नहीं होगा।
वे सब साधनों को अपनाते हुए भी जितना न्यारे उतना बाप के प्यारे रहते हैं। देह, देह के संबंध और वैभवों से जो भी फैसिलिटीज मिल रही है उससे सहज उपराम हो जाते हैं। बुद्धि में दूर रहते हैं बुद्धि से कि ये देह परमानेंट मेरी नहीं है, ये रिश्ते नाते परमानेंट नहीं है, ये फैसिलिटीज परमानेंट नहीं है। तो जितना मेहमानपन की वृत्ति रहती उतनी प्रवृत्ति श्रेष्ठ और स्टेज ऊंची रहती है। तो ये अभ्यास करना पड़ेगा। मैं मेहमान हूँ, हर जगह मैं मेहमान हूँ। मेहमान कौन होता है? जो आता है जाता है। घर वाले तो घर में रहते हैं, आप सर्विस में जाते हो, चले गए, शाम को आए, मेहमान हूँ मैं। करना क्या उसके लिए? स्लोगन, अपने स्वभाव को निर्मल बना दो तो हर कदम में सफलता समाई हुई है। अपनी नेचर इजी नेचर कर दो बस। प्रॉब्लम क्या है? आपकी नेचर जो है ना इजी नहीं है, सारी प्रॉब्लमें तभी आती है। ठीक है, इजी नेचर होगी तो सफलता हर कदम में है ही है ही। ओम शांति।